Hello students, a very good morning to one and all. हम लोग design of IC engine components में चल रहे थे, ओके, और डिज़ाइन ऑफ Connecting Rod को ही को ही कंटिन्यू करेंगे। लास्ट Lecture में हमने डिज़ाइन ऑफ आईसी इंजन में इसका जो Connecting Rod का जो क्रॉस सेक्शन था उसकी डायमेंशंस हमने फाइंड आउट की थी। दैट मीन्स आपका जो विड्थ थी वो तो आपका यूनिफॉर्म थी आपका, ठीक है ना, बट जो हाइट है आपका उसमें कैसे, जो बिग एंड और स्मॉल एंड में कैसे वेरिएशन थे उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। आज हम लोग आपका यहाँ पे बिग और स्मॉल एंड बियरिंग के बारे में बात करेंगे। ओके ओके, तो आज यहाँ पे देखें ध्यान से, क्योंकि ये big big and small end bearing और उसके साथ आपका जो विपिंग स्ट्रेस आपका जनरेट होता है, ठीक है, Connecting Rod में ड्यू टू आपका ऑस्किलेशन, ठीक है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो first of all big and small end bearings को देखें ध्यान से। यहाँ पे the construction of small end of the Connecting Rod in the piston pin is shown in figure A. यहाँ पे जो आपका स्मॉल एंड का कंस्ट्रक्शन है आपका वो डायग्राम फिगर ए में दिखाया गया है। यहाँ पे कैसे आपका बुश का अरेंजमेंट रहता है, कैसे इसमें जो हम लोग ऑयल होल रहता है जिससे आप प्रॉपर लुब्रिकेशन कर सके। Okay, the piston pin bearing is shown in figure B. जो पिस्टन पिन बेयरिंग है आपका वो यहाँ पे फिगर बी में दिखाई गई है। Is usually a phosphor bronze bush of three M M thickness. यहाँ पे इसकी जो थिकनेस होती है वो होती है आपका थ्री मिलीमीटर की, और जो बुश हम लोग यूज़ करते हैं उसकी थिकनेस यहाँ पे दिखाई गई है। जो मटेरियल हम लोग यूज़ करते हैं वो फॉस्फर ब्रॉन्ज यूज़ करते हैं, जो कि एक हाई ग्रेड मटेरियल होता है। It is a solid one piece bushing made by casting and then finished by grind grinding and reaming operation. No doubt जब हम लोग इसकी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो ये वन पीस कास्टिंग के थ्रू बना सकते हैं, बनाते हैं, बट बाद में क्या होता है आपका, इसमें हम लोग इसको ग्राइंडिंग करके ताकि पर्टिकुलर स्लॉट आपका दे सके यहाँ पे, ताकि पिस्टन असेंबली के लिए, और बाद में इसके रिमिंग करते हैं, दैट मीन्स सरफेस फिनिश करते हैं। It is design by bearing consideration. जब जो डिज़ाइनिंग क्राइटेरिया है आपका बियरिंग कंसिडरेशन हम लोग फॉलो करते हैं, और इसके थ्रू जो फोर्स आपका यहाँ पे लगता है Connecting Rod पर वो ड्यू टू आपका मैक्सिमम गैस प्रेशर होता है। तो जो फोर्स आपको पता है pressure is nothing but the force upon area. तो यहाँ पे आपका फोर्स ऑन द पिस्टन या force on the Connecting Rod due to due to maximum pressure वो क्या हो जाएगा, P C equal to pressure into area. तो प्रेशर आपका पी मैक्स हो गया, जो मैक्स जो एरिया होगा pi by four D square हो जाएगा। और हमें साथ में ये भी पता है आपका, यहाँ पे देखेंगे आपका इन इन अनदर टर्म यदि हम यहाँ पे फोर्स ऑन Connecting Rod निकाला जाए तो यहाँ पे यदि इसका जो भी प्रोजेक्टेड एरिया यहाँ पे जो काउंट होता है आपका पिस्टन पिन में, ठीक है, तो चाहे पिस्टन पिन की बात करूँ चाहे क्रैंक पिन की बात करूँ, दोनों में ही आपका प्रोजेक्टेड एरिया काउंट होता है। और यहाँ पे आपका force in in terms of that means bearing pressure के टर्म में भी आप निकाल सकते हैं। तो पी सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, bearing Bearing pressure okay on piston pin multiplied by projected area. तो बेयरिंग प्रेशर आपका कितना है, पीवीपी, और जो प्रोजेक्टेड एरिया हो जाएगा डीपी इंटू एलपी। बाकी आपका ये नॉमेनक्लेचर है कि डीपी क्या है आपका, एलपी क्या है, that mean diameter है एंड लेंथ है यहाँ पे पिस्टन पिन की, या मैं कहूँ inner diameter of the bush on the piston pin, length of the piston pin और length of the bush on the piston pin, ये आपका लेंथ हो जाएगी। पीवीपी क्या है आपका, अलाउबल बेयरिंग प्रेशर होगा, हो जाएगा for the piston pin bush, okay. और जो अलाउबल बेयरिंग प्रेशर हम यहाँ पे लेते हैं पिस्टन बुश के लिए, वो जनरली क्या लेते हैं आपका 10 से लेकर के बारह दशमलव पाँच तक, दस से साढ़े बारह लेते हैं। जबकि जब हम लोग यहाँ पे क्रैंक पिन के लिए बात करेंगे, ठीक है, तो उसमें आपका यहाँ पे अलाउबल बेयरिंग प्रेशर वेरी करता है, आपको डिफर रहेगा, देखिएगा आगे मैं दिखाता हूँ इसमें। Next, the L by D ratio for the piston pin bush is taken from one point five to two, क्योंकि आपको ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे दो अननोन पैरामीटर हो रहे हैं ना, डीपी और एलपी। तो यहाँ पे एल और डी जो रेशियो है आपका one point five to T two है आपका, तो L P by D P यानी कि एल पी की जो वैल्यू है आपका वो डी पी के टर्म में आप पुट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप डायरेक्टली आपका डायमीटर ऑफ पिस्टन पिन निकाल लेंगे, फिर वैल्यू पुट कर देंगे तो length of the piston pin bush निकल जाएगी। ओके, क्लियर है। अब आगे देखते हैं आपका construction of the big end की बात कर लें तो स्मॉल एंड था। तो construction of the big end of the connecting rod in the crank pin as shown in figure. The crank pin bearing is a line bearing split into two halves. Obvious सी बात है जो बिग एंड है इसे क्या करते हैं आपका, ये भी वन पीस आपका ड्रॉप फोर्जिंग के थ्रू बनाते हैं, बाद में इसको दो पार्ट्स में आपका कट करते हैं। It it can be split into two halves. Then the line bushing consist of steel backing with a thin lining of bearing material like babbitt, यानी कि यहाँ पे एक थिन मटेरियल हम लोग यूज़ करते हैं बैबिट मेटल का, जो कि हाई ग्रेड मटेरियल है। It is also design by bearing consideration. इसको भी हम लोग जो क्राइटेरिया है बियरिंग कंसिडरेशन यूज़ करते हैं। तो क्राइटेरिया आपका पुराना वाला ही है, same P C D C L C P B C. तो यहाँ से आपको कनेक्टिंग रॉड पे आपका जो फोर्स है आपको निकाल सकते हैं, बाद में इन दोनों को इक्वेट कर देंगे जो पहले फोर्स आप निकाले थे आपका ड्यू टू आपका मैक्सिमम गैस प्रेशर, ठीक है, pi by four D square P max, ठीक है। तो और यहाँ पे भी जो रेशियो रहता है ध्यान दीजिएगा कि जो एल सी बाई रेशियो है आपका वो भी सेम है आपका one point two five to one point five. बस वेरी क्या करता है यहाँ पे जो अलाउबल बियरिंग प्रेशर है वो यहाँ पे फाइव टू टेन है, जबकि वहाँ पे कितना था आपका दस से साढ़े बारह था, ठीक है। Okay, there is a peculiar term crush related to big end bearing. यहाँ पे एक टर्म आपका यहाँ पे नोटिफाई कर रहे हैं, वो है आपका क्रश। क्रशिंग कैसे होता है बिग एंड में। In order to make good seating of bearing bushes in the cap and connecting rod, that means cap, cap और कनेक्टिंग रॉड में आपका जो बियरिंग बुशेज हैं आपका उनका प्रॉपर आपका यदि सीटिंग चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना पड़-, क्या करना पड़ेगा, the sleeve height is slightly more approximately zero point zero five, that means इसको स्लीव की हाइट होनी चाहिए आपका वो लगभग approximately zero point zero five M M होनी चाहिए, आ, ये मतलब मोर ज़्यादा होनी चाहिए than the half bore of the housing in which it fits.
दैट मीन जो हाउसिंग जो स्लॉट काटा गया है उससे, उसके कंपेरिजन में जो आपका इसको रखना पड़ेगा। This is called bearing crush. Okay, as shown in above figure B, जैसे कि ऊपर दिखाया गया है डायग्राम बी में। When the cap is tightened by bolt, जब इसको आपका बोल्ट के थ्रू इसको टाइट करते हैं, the projecting bearing faces are squeezing. Obvious सी बात है, जब आपका इसको टाइट करेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यूअस आपका स्क्वीजिंग एक्शन होता है, जिसी को, इसी को हम लोग क्रश बोलते हैं एक्चुअली में, ठीक है। To form a press fit between the split bushes and cap and the big end of the connecting rod. Okay, there is one more term called shim. Shim क्या होता है? The wear of the big, the wear of the big end bearing is compensated by means of thin metallic strips between the cap and the fixed half. That means क्या करते हैं आपका यहाँ पे, अ, क्या बोलते हैं, जो बिग एंड है बियरिंग है, ठीक है ना, उसका बियर, वियर एंड टीयर ना हो तो उसको कंपनसेट करने के लिए यहाँ पे क्या करते हैं, आपका थिन मेटालिक स्ट्रिप्स का यूज़ करते हैं। किसके बीच में आपका कैप और फिक्स्ड हाफ के बीच में। एज वियर टेक्स प्लेस, जैसे ही आपका टूट फूट होती है, one or more strips are removed and then the cap is tighten. मतलब कि वहाँ पे, अ, एक या एक से अधिक आपका स्ट्रिप्स आपका वहाँ पे यूज़ कर जाती हैं एंड उनको आपका ईजिली आप रिमूव कर सकते हैं। Okay, these strips are called shims. यही आपका जो स्ट्रिप्स है आपको वो सिम्स कहलाती हैं। अब देखिए इसका जो कैप एंड बोल्ट है आपका, ओके, यहाँ पे बेसिकली आपका जो बोल्ट का जो डायमीटर आप लोग होते हैं, दैट मीन्स कोर डायमीटर कितना है, नॉमिनल डायमीटर कितना है, और बिग एंड में आपका इसकी जो कैप है उसकी थिकनेस कितनी है, ये हम लोग आपका मेजर करते हैं। देखिए यहाँ पे ध्यान से, the maximum force acting on the cap, uh, and two bolts consist only of inertia force at the top at dead centre on the exhaust stroke. तो ड्यूरिंग एग्जॉस्ट स्ट्रोक क्या होगा, वहाँ पे जो आपका टीडीसी पोजीशन पर जो आपका यहाँ पे इनर्शिया फोर्स एक्ट करता है वो कितना है आपका M R omega square R cos theta plus cos two theta by N one. Okay, जहाँ पे देखिए पी आई क्या आपका इनर्शिया फोर्स है, एम आर आपका मास ऑफ रेसिप्रोकेटिंग पार्ट है, ओमेगा आपका यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी हो जाएगी, that means two pi N by sixty जो कि रेडियन पर सेकेंड में रहती है। ओके, तो आप सिक्सटी से डिवाइड कर दिया तो क्या हो जाएगा, ये मिनट में कन्वर्ट हो जाएगी, आरपीएम में आ जाएगा। और आर तो क्रैंक रेडियस है, cos theta, cos theta plus cos two theta by N one. तो थीटा तो आपको पता है आपका जो, अ, वर्टिकल से आपका जो that means line of action से जो क्रैंक आपका एंगल बनाता है वो आपका थीटा कहलाएगा। तो इसकी जो वैल्यू है आपका वो ना, अ, इस पे डिपेंड करेगा कि आपका मैक्सिमम इनर्शिया फोर्स कब जनरेट होता है। तो मैक्सिमम इनर्शिया जनरेट होता है आपका टॉप डेड सेंटर पर, उस एट पर्टिकुलर उस पोजीशन पर जो एन की वैल्यू होती है बहुत ही कम होती है, अप्रॉक्स 3.3 डिग्री होती है या 3 डिग्री में कह लो, तो जिसकी जो वैल्यू है कॉस थीटा की वो लगभग two point sorry zero point nine nine eight होती है। तो ये लगभग 1 के बराबर ही होती है। तो जब मैक्सिमम इनर्शिया फोर्स की बात किया जाएगा तो उस केस में आपका ये कॉस, अ, जीरो वन हो जाएगा, सिमिलरली आपका यहाँ भी कॉस टू जीरो आपको वन हो जाएगा। तो वो ये टर्म तो सेम रहेगा, बाकी जो ब्रैकेट में टर्म दिया है आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, one plus one by N one आ जाएगा। और जो एन वन है आपका वो वो कुछ और नहीं बल्कि एल बाई आर रेशियो है, यानी कि length of the connecting rod the crank radius, इसका जो रेशियो है आपका ये एल बाई आर है। क्लियर है? चले नीचे नीचे देखिए यहाँ पे मैक्सिमम इनर्शिया फोर्स दिया हुआ है, उसको निकालने के लिए कुछ आपका पार्ट्स है, जैसे एम आर आपका जो मास ऑफ रेसिप्रोकेटिंग पार्ट है, ये नो डाउट आपका इसमें जो पिस्टन असेंबली का जो मास है वो तो वो तो हम लोग इसमें कंसीडर करते ही करते हैं, उसके साथ ही साथ जो आपका Connecting Rod आपका जो ऑस्किलेट करती है, ठीक है ना, जो आपका इलिप्टिकल ऑर्बिट में मूवमेंट रहता है, उसका वन थर्ड पोर्शन भी आपका मास में काउंट होता है, मास ऑफ रेसिप्रोकेटिंग पार्ट में। ओके, तो यहाँ से आपका जो मास ऑफ रेसिप्रोकेटिंग पार्ट आ जाए कितना आ जाएगा, mass of piston assembly plus one third mass of the connecting rod. तो एम आर आ गया। एंगुलर वेलोसिटी आपको पहले बता दिया था two point by sixty होती है, जहाँ पे एन क्या है आपका क्रैंक स्पीड हो गई जो कि आरपीएम में रहता है क्योंकि सिक्सटी से डिवाइड हो चुका है। और जो क्रैंक रेडियस है इसको यदि आपका इन टर्म्स ऑफ एल अब आप देखा जाए तो ये क्या हो जाएगा, एल बाई टू हो जाएगा। इस इन सारी वैल्यूज़ को यदि वहाँ पर पुट करेंगे, एल क्या होता है, स्ट्रोक लेंथ होता है। तो जो मैक्सिमम के लिए मैंने बता दिया था, मैक्सिमम के लिए क्या हो जाएगा, थीटा बराबर जीरो जीरो डिग्री, तो कॉस जीरो वन हो जाएगा, कॉस टू थीटा भी वन हो जाएगा। और उस केस में आपका जो मैक्सिमम इनर्शिया आ जाएगा क्या हो जाएगा, M R omega square R, बस कॉस थीटा की जगह क्या हो जाएगा, वन आ जाएगा, और कॉस टू थीटा की जगह भी वन आ जाएगा, तो one plus one by N one हो गया। ओके, अब देखें यहाँ पे जो आपका मैक्सिमम इनर्शिया फोर्स लग रहा है, यदि मैं बोल्ट्स की बात करूँ, बोल्ट्स में कैसे आपका एग्जर्ट करेगा, तो यहाँ पे दो बोल्ट्स होते हैं आपका कैप को माउंट करने के लिए या कैप को टाइट करने के लिए, और इन दोनों में आपका ये फोर्स आपका इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा, जैसे कि फोर्स आपका यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे दिया हुआ है ना आपका, तो फोर्स आपका इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा, that mean P I max by two और P I max by two आपका आ जाएगा। तो यहाँ पे देखे जा, देखा जाए इस जो फोर्स जो लगेगा, इनर्शिया फोर्स लगेगा, तो इसके कारण से इन बोल्ट में जो स्ट्रेस जनरेट होगा, जो टेंसाइल स्ट्रेस आएगा, तो स्ट्रेस बराबर क्या होता है, लोड अपॉन एरिया। तो यदि लोड निकाला जाए, यानी कि पी आई मैक्स यदि यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेस निकाला जाए तो क्या हो जाएगा, स्ट्रेस इनटू एरिया, और एरिया जो यहाँ पे काउंट होगा आपका वो आपका आएगा कौन सा आपका, that means with the help of bore diameter, sorry core diameter of the bolt. तो कोर डायमीटर जो बोल्ट का होता है डीसी है, सर, सर्कुलर क्रॉस सेक्शन है, तो क्या हो जाएगा pi by four D C square हो जाएगा। टू टाइम्स एरिया आपका काउंट होगा तो two pi by four D C square हो जाएगा इंटू सिग्मा टी हो गया। क्लियर। नाउ फिर डी सी क्या आपका core diameter of the bolt है आपका, सिग्मा टी आपका परमिसिबल टेंसाइल स्ट्रेस है। अब देखिए यहाँ पे यदि आपको जब कोर डायमीटर आप निकाल लेंगे तो यहाँ से आप नॉमिनल डायमीटर के लिए क्या करना पड़ेगा, जो यदि डी निकालना है तो D C upon zero point eight कर देंगे तो यहाँ से nominal diameter of the bolt निकल जाएगा। That means जो आपका जो बोल्ट यूज़ कर रहे हैं उसका nominal diameter D C upon zero point eight कर लेंगे। क्लियर है। तो यहाँ पे बोल्ट की डायमेंशन आपकी आ गई। अब बात करेंगे हम कैप के बारे में। ओके, द कैप या मैं कहूँ जिसको हम लोग की प्लेट बोलते हैं, the cap also key plate is subjected to inertia force P I max. यहाँ भी आपका इनर्शिया फोर्स लगेगा, ठीक है, as shown in figure B, जैसा कि यहाँ पे फिगर बी में दिखाया गया है।
ओके, तो it is treated as beam freely supported at the bolt centres. यहाँ पे आपका जो बोल्ट सेंटर है आपका, उसके बीच में यदि load P I Y P I max लग रहा है तो इसके कारण से आपका यहाँ पे फ्रीली सपोर्टेड, दोनों एंड पे आपका सपोर्टेड है and the loaded at the centre, ठीक है ना। तो इस पर्टिकुलर मैनर में जब आपका लोड अप्लाई कर रहे हैं तो इसके लिए यहाँ पे क्या होगा, बेंडिंग मोमेंट आएगा। वो भी आपका यहाँ पे जो बेंडिंग मोमेंट आया आपने मॉस में पढ़ रखा होगा, क्या आता है, डब्ल्यू एल बाई सिक्स आता है ना। तो देखिए यहाँ पे intermediate between uniformly distributed and centrally concentrated load in which case the bending moment is W L by six, जो मैंने आपको बता रहा था। तो वेट मोमेंट क्या हो जाएगा, डब्ल्यू एल बाई सिक्स। तो यहाँ पे डब्ल्यू क्या है आपका, लोड, लोड यहाँ पे कितना आ रहा है आपका, मैक्सिमम इनर्शिया फोर्स, तो P I max L by six हो जाएगा। क्लियर है। तो जब बेंडिंग मोमेंट आपका निकल जाएगा तो इसकी हेल्प से आप बेंडिंग स्ट्रेस आप यानी सिग्मा भी निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे एम बी क्या है आपका bending moment acting on the cap. L क्या है आपका, यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, L is nothing but the span length और distance between the bolt centre. तो एल निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखो जो सर्कुलर पोर्शन है आपका डायमीटर, यहाँ पे एल दिखे डायग्राम में, ये जो सर्कुलर पोर्शन है आपका, ये डायमीटर ऑफ क्रैंक पिन हो गया। उसके अलावा क्या ले रहे हैं आपका यहाँ पे टू टाइम्स ऑफ जो बोल्ट का बुश है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे <coughs> सॉरी, यहाँ पे टू टाइम्स लेंगे आपका थिकनेस ऑफ द बुश ले लेंगे, जो कि जनरली थ्री मीटर मिलीमीटर हमने बताया है ऊपर। उसके बाद नॉमिनल डायमीटर ऑफ बोल्ट ले लिया, बोल्ट का नॉमिनल डायमीटर, क्योंकि आपका हाफ हाफ करके कंसीडर करेंगे तो ये वन हो जाएगा, ठीक है। प्लस आपका जो क्लियरेंस आ रहा है आपका थ्री एम का, क्लियर है। तो यहाँ से आपका लेंथ ऑफ द स्पैन आप निकाल लेंगे। उसके बाद जब सब कुछ निकल जाएगा तो सिग्मा बी बराबर एम बी वाई वन आई होता है, इसमें पुट कर देंगे। बस आई का ध्यान रखिएगा, आई क्या होगा आपका B D cube by twelve होगा। तो यहाँ पे क्या निकल जाएगा, B C and T C आ जाएगा, क्योंकि विड्थ ऑफ कैप हो जाएगा बी सी, और जो टी सी है आपका थिकनेस ऑफ द कैप, और वाई बराबर टी सी बाई टू, ये सारी वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ से जो अननोन पैरामीटर है टी सी, वो आप यहाँ पे कंक्लूड दैट मीन्स आपका डिटरमाइन निकाल पाएंगे। अब लास्ट में बात करूँगा मैं विपिंग स्ट्रेस के बारे में। विपिंग स्ट्रेस क्या होता है आपका, देखो ध्यान से यहाँ पे विपिंग स्ट्रेस के बारे में, जो Connecting रॉड में आपको पता है दो एंड होते हैं आपका, एक स्मॉल एंड है आपका, एक बिग एंड है। तो स्मॉल एंड में क्या होता है, जो कि पिस्टन से कनेक्ट होता है, वहाँ पे आपका, अ, टोटली क्या होता है आपका प्योर ट्रांसलेशन मोशन होता है, जबकि जो आपका Connecting रॉड है आपका वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे प्योर रोटरी मोशन होता है। और इसके बीच आपका जो लॉन्ग शैंक पोर्शन आता है वहाँ पे क्या होता है, ये आपका एक इलिप्टिकल ऑर्बिट में जो इंटरमीडिएट पोर्शन आता है इन दोनों पॉइंट्स के बीच में Connecting रॉड का, वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में आपका मूव करता है, जहाँ पे आपका एक ऑस्किलेशन आपका होता है, ठीक है ना। पूरे आपका इस लॉन्ग शैंक पोर्शन में आपका ऑस्किलेशन होता है, और ड्यू टू दिस ऑस्किलेशन यहाँ पे जो इनर्शिया फोर्स आपका इंड्यूस होता है, ठीक है ना, या इस इनर्शिया फोर्स के कारण से आपका जो यहाँ पे ऑस्किलेशन हो रहा है उसके कारण से पूरी लेंथ में आपका वहाँ पे बेंडिंग जनरेट होगी। क्या जनरेट होगी आपका? बेंडिंग आपका इंड्यूस होगा और इस बेंडिंग के कारण से आपका जो पर्टिकुलर ये एक्शन है, ये जो ऑस्किलेशन हो रहा है या जो इलिप्टिकल ऑर्बिट में मूवमेंट हो रही है, इसी को पर्टिकुलर हम लोग क्या बोलते हैं? विपिंग बोलते हैं। और इस बेंडिंग स्ट्रेस, ये जो बेंडिंग स्ट्रेस जनरेट हो रहा है आपका ड्यू टू किसके कारण से? इनर्शिया के कारण से, यही बेंडिंग स्ट्रेस आपका विपिंग स्ट्रेस कहलाता है। ठीक है, अब इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे आपका, क्योंकि इसके लिए भी आपको M B Y upon I चाहिए। एम बी के लिए बेंडिंग मोमेंट के लिए आपका, ठीक है ना, लो, जो बेंडिंग मोमेंट के लिए क्या करना पड़ेगा यहाँ पे देखें, first of all step by step चलते हैं। देखें यहाँ पे हम मास निकालते हैं, mass of the connecting rod per metre length की बात कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, mass equal to volume into density. Volume क्या होता है, एरिया इंटू लेंथ। लेंथ यदि हम यूनिट लेंथ लेके चल रहे हैं तो क्या हो जाएगा, A into N one into rho, तो यानी कि एम वन क्या हो जाएगा, ए इंटू रो आ जाएगा, जहाँ पे ए क्या है आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ठीक है। I section में आपको पता है क्रॉस सेक्शन एरिया क्या होता है, और रो क्या है आपका mass density of the connecting rod. तो मास डेंसिटी आपका लगभग अठहत्तर सौ होती है आपका स्टील के लिए, एरिया आपका इलेवन टी स्क्वायर होता है, आप पहले पढ़ पढ़ लिए रखे हैं, देखिए यहाँ पे दिया भी हुआ है कि क्या दिया हुआ है आपका फोर्स फॉर स्टील जो डेंसिटी है आपका अठहत्तर सौ के जी पर मीटर क्यूब होती है, जबकि जो क्रॉस सेक्शन है आपको पता है इलेवन टी स्क्वायर है, जहाँ पे टी क्या है आपका thickness of the web and flanges है। ओके, तो यहाँ से आपका एम वन आपका यदि एरिया की वैल्यू पुट कर देंगे तो इलेवन टी स्क्वायर रो आ जाएगा। वो भी यूनिट ध्यान रखना किलोग्राम पर मीटर, क्योंकि आपको पर मीटर पर यूनिट लेंथ के हिसाब से निकाले हैं, तो यदि आपको लेंथ पता होगा, यदि लेंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मीटर हट जाएगा। ठीक है, it can be shown that the maximum bending, हाँ अब ये थोड़ा सा एनालिसिस है की गई है जिसको आपको यहाँ पे करके नहीं दिखाया गया है, वो आप अलग से कर लीजिएगा कि जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट आपका अकर्स होगा, जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहाँ पे एक्ट करेगा, कि जो आपको that mean small and की तरफ से देखेंगे तो वहाँ से L by root three distance पर आपका मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट आपका जनरेट होगा। ठीक है, और उसका जो मैग्नीट्यूड आएगा वो आएगा M R omega square, M omega square R R L by nine root three, ये उसकी वैल्यू है आपका एम बी मैक्स की। तो एम बी मैक्स आपको पता हो गया। ओके, अब देखो यहाँ पे चूंकि हमें एल पता है कि एल क्या है यहाँ पे, क्योंकि यदि हम मान लिया एल क्या है आपका length of the connecting rod, तो यदि एम की वैल्यू निकालना चाहें तो एम वन इंटू एल हो जाएगा, तो टोटल आपका मास निकल जाएगा यहाँ पे। ओके, Connecting rod का, तो इसके भी हाफ में क्या हो जाएगा, एम निकालना चाहें तो एम बी मैक्स क्या हो जाएगा, M L omega square R L square upon nine root three हो जाएगा, क्योंकि जो एम एल की वैल्यू हो जाएगी एम वन इंटू एल हो जाएगा ना, तो ये M one into L into L क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर हो गया। ठीक है, अब बचा क्या आपका M Y upon I, I क्या है आपका पहले निकाल रखा है एक्स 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 के लिए चार सौ बीस बटे बारह टी की T square, Y square to कितना हो जाएगा फाइव टी बाई टू। सारी चीज सारी वैल्यूज आप पुट कर देंगे यहाँ से तो बेंडिंग स्ट्रेस आपका निकल जाएगा, और यही बेंडिंग स्ट्रेस ही आपका विपिंग स्ट्रेस कहलाता है। Okay, so for today it is more than enough I think. If you have any query then you can ask in the comment section. So thank you, thank you so much.